digestive system कैसे करें इम्प्रूव? हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मुझे आशा है कि आप सभी ठीक होंगे। digestion की प्रॉब्लम एक ऐसी प्रॉब्लम है जो हर किसी को कभी ना कभी हो ही जाती है, इसलिए आप अपने शरीर को दोष देते रहते हैं। कई बार तो आप कहते हैं कि मेरा शरीर ही ऐसा है या फिर मुझे कुछ भी डाइजेस्ट ही नहीं हो पाता। ऐसी बातें अक्सर आप और हम अपने आसपास सुनते ही रहते हैं। मुझे लगता है इन सभी बातों को कहने से पहले एक बार उन लोगों को अपने खान-पान की चीज़ों को याद कर लेना चाहिए कि उन्हें सुबह से क्या खाया है, क्या पिया है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि जो वो खाते हैं या पीते हैं वो खाना सही हो। नहीं समझे? अरे भाई, खाना खाना बहुत आसान है, लेकिन कठिन है उस खाने को पचा पाना, क्योंकि जब आप कुछ खाते हैं तो उसको डाइजेस्ट करने में आपके शरीर का समय लगता है, जो आप अपने शरीर को नहीं देते। जब आप कहीं बाहर जाते हैं और बाहर आप मसालेदार चटपटा खाना देखते हैं तो आपका मन उस खाने की तरफ भागा चला जाता है। आप स्वाद के चक्कर में खूब सारा खाना खा लेते हैं, जो कि आप पेट के लिए नहीं बल्कि मन भरने के लिए खाते हैं, और मन है कि भरता ही नहीं। मसालेदार खाना होता तो बड़ा ही स्वादिष्ट है, लेकिन क्या आप एक बार भी अपने पेट से पूछते हैं कि वो आपके खाए हुए खाने को डाइजेस्ट कर पाएगा या नहीं? क्यों पूछे हम, हमें तो स्वाद लगा खाना और हमने खा लिया, बस बाकी हमें क्या। प्रॉब्लम यही है, अक्सर लोग किसी भी भारी पंगों में नहीं पड़ते। कहीं झगड़ा होता देखकर ये कहकर चुपचाप निकल जाते हैं कि हमें क्या, जिसका पंगा वो निपटे। लेकिन मेरे भाई, ये आपका पेट है, यहाँ हमें क्या से काम नहीं चलेगा, क्योंकि आयुर्वेद कहता है कि सारी बीमारी पेट से ही शुरू होती है। जब आप मसालेदार खाना खा लेंगे ये सोचकर कि देखी जाएगी जो होगा, तो आप समझ लीजिए कि आपका शरीर भी यही कहेगा कि देख लेना जब डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। जब आप रोज ऐसा खाना खाओगे तो क्या होगा, कभी सोचा है आपने? ऐसा खाना आपके शरीर में टॉक्सिन्स जमा करता है, जिससे आपको कई सारी बीमारियां हो सकती हैं। कोई बात नहीं, अपनी जीभ पर तो कंट्रोल कर नहीं सकते, लेकिन डेली रूटीन में कुछ एक्स्ट्रा तो जोड़ सकते हैं, या वो भी नहीं हो पाएगा। चलिए फिर शुरू करते हैं और जानते हैं कि आप अपने digestive system को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई पहाड़ नहीं तोड़ना है और ना ही ये कोई रॉकेट साइंस है। बस खाना पीना कुछ छोड़ना है और कुछ जोड़ना है, सिंपल। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिसके बाद कंफर्म है कि आपका digestive system मजबूत बना रहेगा। चलिए आपको बताते हैं कि अपनी डाइट में आपको क्या जोड़ना है। सिंपल से पांच घरेलू तरीके जो आपको आसानी से घर में ही मिल जाएंगे। जैसे आपकी बीमारियों का रास्ता आपके किचन से होकर गुजरता है, वैसे ही digestive system को ठीक करने का रास्ता भी आपके किचन में ही है।
नंबर वन, जीरा वाटर। इसकी सबसे खास बात यह है कि आप इसको किसी भी समय पी सकते हैं। सुबह शाम का कोई झंझट नहीं। इसके लिए आप एक पैन में एक गिलास पानी लें और उसमें एक चम्मच जीरा डाल दें। इसके बाद उसको उबाल कर आधा ग्लास कर देना है। बस हल्का ठंडा होने पर इसको पी लें और अच्छा होगा अगर आप उबले जीरे को भी चबा चबा कर खाएं। ये पीने से आपको इंस्टेंटली आराम आ जाएगा, इस बात की गारंटी है। नंबर टू है हींग वाटर। हींग एक ऐसा मसाला है जो हर घर की रसोई में मिलता है। हींग आपको constipation से राहत देती है और आपके digestive system में ब्लड के फ्लो को बढ़ावा देती है। इसको बनाना बड़ा ही आसान है। इसको बनाने के लिए आपको एक गिलास गर्म पानी में दो चुटकी हींग डालकर अच्छे से मिलाना है, बस बन गया। यकीन मानिए, इससे आपको constipation की दिक्कत से इंस्टेंट आराम मिलेगा। लेकिन दोस्तों, इसको पीने का एक समय है। इसको आपको खाना खाने के 30 मिनट पहले धीरे-धीरे चाय की तरह पीना है। नंबर तीन है Isabgol. पेट से जुड़ी कोई भी परेशानी हो, इसके लिए Isabgol ही बेस्ट सोल्यूशन है। constipation एक ऐसी गंभीर समस्या है जिसके होने से आपकी बॉडी में कई और परेशानियां आ जाती हैं और ये नेचुरली है क्योंकि 95% से भी ज्यादा बीमारियां पेट में खराबी की वजह से ही होती हैं। दोस्तों, एक बात को ध्यान से सुनो, Isabgol जब भी आप लेते हैं तो इसको प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग लें, यानी कि अगर आपको constipation की प्रॉब्लम है तो इसके लिए आप रोज रात को एक गिलास गर्म दूध में Isabgol मिलाकर सोने से 30 मिनट पहले पिएं। और वहीं अगर आपको लूज मोशन की प्रॉब्लम है तो इसके लिए आप सुबह खाली पेट फ्रेश दही के साथ Isabgol खाएं। इस तरह आप पेट की समस्या से बच सकते हैं। नंबर चार है सौंफ। कई लोगों को सौंफ खाने का बड़ा शौक होता है। वो सौंफ कभी भी किसी भी वक्त खा लेते हैं, लेकिन अगर आप सौंफ को सही समय पर खाएं तो ये आपकी डाइजेशन प्रॉब्लम को दूर करने का एक कारगर उपाय है। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस खाना खाने के तुरंत बाद एक चम्मच सौंफ को चबा चबा कर खाना है। इससे आपके मुंह का टेस्ट भी चेंज होगा और आपकी डाइजेशन से जुड़ी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। आप अगर सौंफ की जगह अजवाइन खाएं तो ये भी आपको डाइजेशन प्रॉब्लम से दूर रखती है। इसका स्वाद थोड़ा तीखा जरूर होता है, लेकिन ये डाइजेशन प्रॉब्लम को दूर करने का अच्छा और बेहतर उपाय है। नंबर पाँच है Alovera juice. एलोवेरा को हमेशा से एक प्राकृतिक जड़ी बूटी माना गया है।
एलोवेरा के अंदर पाए जाने वाला कंपाउंड इतना चिकना होता है कि ये आंतों में कुछ भी जमा हो उसको निकाल कर बाहर करता है। जब आपकी बॉडी में टॉक्सिन्स ही जमा नहीं होंगे तो इससे आपको डाइजेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके लिए आप रोज सुबह खाली पेट एलोवेरा जूस पिएं। तो ये है पांच आसान और असरदार तरीके जो आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम से दूर रखेंगे। इन चीजों को आप अपनी डाइट में एक बार शामिल करके देखें, इससे आपको दो या तीन दिनों में ही असर नजर आने लगेगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि डाइजेशन प्रॉब्लम को दूर करने के लिए आप अपनी लाइफस्टाइल में क्या बदलाव कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा। मैंने कई लोगों को देखा है जो पानी बहुत कम पीते हैं। इससे डाइजेशन प्रॉब्लम ही नहीं बल्कि और भी बहुत सी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर आप सही अमाउंट में पानी पिएं तो आधी प्रॉब्लम तो वहीं सॉल्व हो जाती है, क्योंकि जब आप पानी पीते हैं तो इससे बॉडी में जमा टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं और जब टॉक्सिन्स बाहर तो बीमारियां भी बाहर। पेट ठीक ढंग से साफ और डाइजेशन प्रॉब्लम खत्म। पानी तो सही अमाउंट में ही लें, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि खाना खाते समय पानी बिल्कुल ना पिएं। खाना खाने के 30 मिनट के बाद ही पानी पिएं। अगर आप खाना खाने के तुरंत बाद पानी पी लेंगे तो इससे पेट में पाया जाने वाला एसिड पतला हो जाएगा और इससे आपकी डाइजेशन प्रोसेस कमजोर हो जाएगी, या फिर क्या होगा वो आप जानते हैं। इसके लिए आप खाना खाने से 30 मिनट पहले और 30 मिनट बाद ही पानी पिएं। रोज रोज आप खाने में क्या खाते हैं इसका असर आपके digestive system पर पड़ता है, तो इसका ध्यान रखें कि आप अपनी डाइट में उन चीज़ों को ही खाएं जिन्हें पचाना आसान हो। इसमें आपको जंक फूड को छोड़ देना चाहिए क्योंकि ऐसा खाना आंतों में चिपक जाता है और ये आपके डाइजेशन प्रोसेस को स्लो कर देता है। इसकी जगह आप वीट दलिया, ओट्स, पोहा, उपमा, रोटी, सब्जी, दाल, ड्राई फ्रूट, दही, छाछ जैसी चीज़ों को ले सकते हैं। सीजनल फ्रूट ज़रूर खाएं, सलाद हमेशा खाएं। ऐसी डाइट आपके डाइजेशन को हमेशा ठीक रखती है। व्यायाम कितना ज़रूरी है आपके digestive system के लिए, इस बात की जानकारी शायद ही आपको होगी। वर्कआउट करने से आपकी बॉडी में ब्लड फ्लो एक्टिव रहता है और साथ ही एक्सरसाइज आपकी बॉडी के अंगों को भी एक्टिव रखती है, जिससे आपके डाइजेस्टिव ट्रैक में जो भी रुका पड़ा हो वो चलने लगता है और इससे आपका डाइजेशन ठीक रहता है। रात के खाने के बाद आप वर्कआउट तो कर नहीं सकते, इसके लिए अच्छा है कि आप कुछ देर वॉक कर लें, इससे भी आपका digestive system मजबूत होगा। इसके अलावा आप अपनी डाइट में जो भी लें उसको अच्छे से चबा कर खाएं।
भाग दौड़ भरी जिंदगी में जहां आपको थकने का भी समय नहीं, वहां खाना खाने के लिए भी किसी के पास समय नहीं होता। अगर आप खाना ठीक तरह से चबा कर नहीं खाते तो क्या लगता है आपको इससे क्या होगा? कॉमन सी बात है, digestive system कमजोर ही होगा और क्या। इसलिए आप खाने को चबा चबा कर खाएं, इससे खाना डाइजेस्ट करना आसान हो जाता है। अगर आप मेरी बताई हुई बात को अच्छे से अपने रूटीन में शामिल कर लें तो इसका असर आपको इंस्टेंट ही नजर आ जाएगा। तो इस तरह आप अपने digestive system को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं फिर आऊंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
हड़ताल
कहाँ के रहने वाले?
बक्सर बिहार।
बख्तर।
बक्सर बक्सर।
ये कि, पटना से कितना दूर है?
सौ किलोमीटर।
सौ किलोमीटर। पेशेंट कौन है आपके ये?
दादाजी।
हाँ जी। जब आए थे तब इनको क्या क्या दिक्कत हो रही थी?
उनको क्रिएटिनिन नाइन नाइन था उस समय।
अच्छा।
और नींद नींद नहीं आती थी और हाथ पैर में सब जगह दर्द होता था।
अच्छा। अच्छा।
अभी ठीक है।
ठीक है।
सेवन आ गया क्रिएटिनिन।
पहले से स्वस्थ महसूस कर रहे हैं ना?
हाँ।
अभी तो काफ़ी रिड्यूस हुआ है और फिजिकली भी काफ़ी फ़र्क है अब उनको पहले से।
हाँ।
क्या क्या फ़र्क है?
फ़र्क है पेन है कभी ख़त्म हो गया है और भूख ज़्यादा लग रही है और ठीक है, चल फिर रहे हैं बढ़िया।
हम्म। ये देखिए गंगाराम की ये रिपोर्ट्स हैं और ये सारी रिपोर्ट्स इन्होंने कराई हैं। हड़ताल प्रसाद जी सितंबर में आए थे 9.03 क्रेटिनिन था और यूरिया ब्लड यूरिया नाइट्रोजन था, था वो 104 के आसपास था। फास्फोरस जो था वो भी इनका बढ़ा हुआ था, सोडियम भी इम्बैलेंस था, पोटेशियम भी इम्बैलेंस था, क्लोराइड भी इम्बैलेंस था, बाइकार्बोनेट भी इम्बैलेंस था, सारे के सारे वैल्यूज इम्बैलेंस है इस रिपोर्ट में, आप क्लियरली देख सकते हैं। दोबारा इन्होंने सर गंगाराम हॉस्पिटल से ही कराई है और 8 दिसंबर 2018 की रिपोर्ट है। इसके अंदर क्रेटिनिन 7.14 हो गया, यूरिया भी कम हो गया, ब्लड यूरिया नाइट्रोजन और calcium, phosphorus, sodium, potassium, chloride, ये सारी वैल्यूज जो नॉर्मल हो गए, सारे इलेक्ट्रोलाइट्स नॉर्मल हो गए। तो किस प्रकार से इनको इम्प्रूवमेंट चाहिए, किस प्रकार से इनको फ़ायदा हुआ है, वो क्लियरली इस रिपोर्ट के अंदर विजिबल है कि क्रेटिनिन जो है वो 9 से 7 की रेंज में किस प्रकार से है और यूरिया भी किस प्रकार से कम हुआ। इन्होंने सब चीज़ें लग के फॉलो करी। गंगाराम की ही ये रिपोर्ट्स हैं किस किस तरीके से पेशेंट को इम्प्रूवमेंट और फायदे आए। Stop kidney dialysis.